Hello and welcome friends, Microsoft Excel सीखने के सीरीज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ Excel के अंदर एक function हमें create करना है और वो VBA में करना है तो सबसे पहले तो आपको Excel को open करना चाहिए तो ये Excel का 2007 version है मैं इसी को open कर लेता हूँ और इसी पर आपको दिखा देता हूँ कि ये काम कैसे हो सकता है ठीक है अब इसके लिए हमें क्या करना है यहां से Alt के साथ F11 प्रेस करना है जैसे ही प्रेस करते हैं तो हम Microsoft Visual Basic के विंडो पे आ जाते हैं और यहां पर डिम लेखा है मैंने फिर नमबर एक वरेबल है जिसका डेटे टाइप डवल टाइप का है डवल यानि यह decimal value भी accept कर सकता है और यहां पर result नाम से बनाया है अब होगा क्या आप बाकी की नीचे की चीज़े देखी सकते हैं अब यहां पर कोई भी एक नमबर हम डालते हैं जैसे 5 तो 5 का double क्या वर 10 हुआ है तो यहां पर अगर मैं ok करता हूँ तो यहां पर हमें क्या मिलता है double of 5 is 10 देख सकते हैं अगर मैं फिर इस code को चलाता हूँ और इस बार हम क्या enter करते हैं यहां पर enter करते हैं 100 तो 100 का double कितना होता है 100 का double होता है 200 तो यहां पर क्या आ रहा है देखिए 200 आ रहा है की नहीं आ रहा है देखिए इसको हम decimal में करके देखते हैं चुकि जानते ही है कि double dedicated decimal भी accept कर सकता है तो यहाँ पर यह हमने किया और यहाँ पर क्या करता हूँ 5.5 करता हूँ तो 5.5 कलर मैं चलाता हूँ तो यह देखिए यहाँ पर क्या आ रहा है यहाँ पर देख सकते हैं एक्जेक्ट इसका डबल आ रहा है देख रहा है 5.5 का exact double 11 होता है वही आ रहा है एक बार और इसको चलाते हैं और यहाँ पर 11.22 करते हैं तो अगर 11.22 किया है तो exact इसका double 22.44 भी यहाँ पे देखने को मिल जाता है तो उमीद करता हूँ बात समझना है होगी code बड़ा simple सा छोटा सा है आप चाहे तो इसे note कर सकते हैं अगर जरूवत है तो मैं अपने टेलिग्राम चैनल पर भी दे दूँगा टेलिग्राम चैनल का नाम है सूरत्थर कंप्यूटर वाले यह तो आप जानते ही है तो वहाँ से एक code उठा सकते हैं इसे तो simple है बहुत आसानी किता देख सकते हैं ठीक है